अग्रवाल जी,
श्री जी श्री हरि।
श्री हरिवंश गुरुदेव महाराज जी, आपके चरणों में कोटि कोटि प्रणाम। <clears throat> महाराज जी, मेरा प्रश्न हर एक माँ बाप का जो होता है वैसा ही कुछ है। महाराज जी, सुना है कि भगवान की नजर यशोदा मैया भी उतारती हैं। बच्चों और बड़ों को नजर क्यों लगती है और नजर ना लगे उसके लिए हम क्या?
नजर नहीं लगती है, वो एक प्रेम का अंग है। अधिक प्रीति मन भा संदेहा, जिससे अधिक प्रीति होती है तो हमें संशय हो जाता है कि कहीं इसका मंगल न हो जाए, कहीं इसका अमंगल न हो जाए। एक संशय रहता है जिससे अधिक प्रीति होती है। नजर अधिक प्रीति वाले से उतारी जाती है। जैसे हम अपने प्रिया प्रीतम की उतारते हैं, तो भला बताओ जिनकी नजर से सूर्य प्रकाशित है, चंद्र प्रकाशित है, जिनकी नजर से ही सबकी नजरें हैं, उनको क्या नजर लगेगी? प्रभु को नजर लगेगी, भगवान को नजर लगेगी क्या? लेकिन हम उतारते हैं, बलिहारी जाते हैं, अंगुली चुटकाते हैं, तृण तोड़ते हैं, ये जो नजर उतारने के राई नून उतारते हैं, ये हमारे प्रेम की व्यक्ति है। वहां को किसी की नजर लगनी है। अगर नजर से कि लगने से हो जाता तो न जाने क्या क्या हो जाता, कुछ नजर नहीं लगती। ये हमारी प्रीति की एक भावना है जिसमें हम अधिक प्रीति करते हैं। जैसे बालक में कि अब इसको ये परेशानियां लग रही, ये तो नजर लग रही, वो मिर्च से उतार दिया और बोले बिल्कुल देखो नजर लगी है इसमें, ना तो छींक आ रही मिर्च में, सब ऐसा। हम जैसा सोचते हैं, जैसा भावना करते हैं वैसा होता है। कोई किसी की नजर वजर नहीं लगती है, ये प्रीति की भावना है। नहीं, हम प्रिया प्रीतम की नजर उतारते हैं, अपने गुरुजनों की भी नजर उतारते हैं। जब हमारा भाव आता है तो हम अपने आचार्य को भी आशीर्वाद देते हैं, चिरजीवो तारानंदन, तारानंदन व्यास जी। तो ये प्रेम का विषय है। प्रेम में ऐसा हित चिंतक निज चेरिनु, जो निज चेरी है, दासी है प्रिया प्रीतम की, वो देखती प्रिया प्रीतम सुंदर झूला झूल रहे, चंदन के वृक्ष में झूला पड़ा है, कैसे किलोले कर रहे, तो बहुत आनंदित होती और विचार करती कि नजर ना लग जाए। किसकी किसकी नजर वहां लगेगी? वहां सब नजरें तो पान कर रही रूप रस का। हित चिंतक निज चेरिनु उर आनंद न समात, निरख निपट नैनन सुख तृण तोरत बलिजात। इतना आनंद बढ़ रहा है प्रिया प्रीतम को देखकर किसी की नजर न लग जाए तो तिनका तोड़ती है, ऐसे अंगुलियां चुटकाती है। ये किया जाता है नजर की बलिहारी। तो जैसे हम प्रिया प्रीतम ऐसे छोटे बालक, ये प्रेम का विषय है। किसी की नजरों में इतनी ताकत नहीं किसी का मंगल कर दे। हाँ, अब जैसे जुकाम बुखार या कुछ घटना घटनी है, अब उसको किसी निमित्त से मान लीजिए बका किसी की नजर, बोले उसकी नजर इतनी खराब भर कर देख ले तो बच्चा बीमार हो जाए। नहीं, कौन काहू के सुख दुख कर दाता, निज कृत कर्म भोग सुन भ्राता। गर्भ में ही बालक कितने ऐसे कष्ट पा रहे हैं, तो क्या उसमें किसकी नजर लग गई? कर्म।
कर्म। हम लोग इन सब बाहरी बातों को ज्यादा ध्यान नहीं देते, ये सांसारिक लोक रीति के अंतर्गत आता है। और बकाया जो वास्तविक नजर उतारने का तरीका वो प्रीति का है कि कहीं हमारे प्यारे को किसी की नजर न लग जाए, ये प्रीति की बात है।